आज मैं एक ऐसी रेसिपी बनाने जा रही हूँ, अगर आप इसको देख लेंगे ना तो बच्चे क्या बड़े क्या, अगर आपके घर पे मेहमान भी आ जाए ना तो उनको भी ये रेसिपी काफ़ी पसंद आने वाली है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनती है। और शायद ही आपने ये रेसिपी कहीं देखी होगी। तो चलिए फटाफट से पहले देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल रेणुदा kitchen चैनल पे। तो दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी रेसिपियाँ अच्छी लगती हों तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हम।
तो चलिए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। उसके लिए चाहिए हमें उबले आलू और ठंडे कर लिए मैंने और छिलका निकाल लिया है इनका। यहाँ कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है। जब तेल गरम हो जाएगा तब इसमें आधी चम्मच बारीक वाली राई, आधी चम्मच जीरा और आधी चम्मच ही सौंफ हम इसमें डाल देंगे तेल में और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से कड़का लेंगे। जब ये तीनों चीज़ें अच्छे से कड़क जाएँगी तब इसमें मैं डालूँगी दो हरी मिर्ची जो मैंने कट करके रखी हुई थी। उनको डालने के बाद इन हरी मिर्ची को थोड़ा सा भुन जाने देंगे हम। और जब ये हरी मिर्ची थोड़ा सा भुन जाएँगी उसके बाद हम डालेंगे बॉयल आलू जो हमने बॉईल करके रखे हुए थे और हाथों से मसीलेंगे ऐसे। तो यहाँ पे हमें हाथों से ही मसीलने हैं, इसको हमें कोई कद्दूकस वगैरह नहीं करना है और मसील के इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो अभी इसमें हमने मसाला ऐड नहीं किया है, मसाला इसमें हम ऊपर से ऐड करेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे पहले तो। अब जब ये थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हम अच्छे से इसको, तब इसमें हम ऊपर से डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। फिर इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। फिर इसके ऊपर से ही हम डालेंगे अमचूर पाउडर आधी चम्मच। फिर इसमें आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद इसको हम दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम नमक डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है और नमक डालने के बाद अब बढ़िया सा गैस की फ्लेम को कम करके हम इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से चला लेंगे। इससे ये धीरे धीरे क्या होगा, गैस की फ्लेम कम रखेंगे तो ये पकता भी जाएगा और अच्छे से मिक्स होता जाएगा। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको अब मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। यहाँ ले लिया है एक बाउल। बाउल में एक कटोरी बेसन हमने ले लिया है और ये दूसरी कटोरी है। बेसन लेने के बाद अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। फिर इसके बाद में डालेंगे एक चम्मच जीरा। फिर इसमें स्वाद के लिए हम डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी ऐड कर दिया इसमें और पानी डाल के अच्छे से इसको मिला लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा ही सा पानी डालेंगे, ज़्यादा एकदम से नहीं डालेंगे, वरना ज़्यादा डाल देंगे तो पेस्ट हमारा पतला हो जाएगा और इसमें लम्स पड़ जाएँगे। इसलिए धीरे धीरे पानी डाल के इसका थिक बैटर बनाना है हमें, थोड़ा ज़्यादा थिक नहीं। ये देखिए इस तरीके का।
ये इस तरीके का हमें बैटर बनाना है अपना। ये बैटर अच्छे से बन गया है तो चलिए अब नेक्स्ट हम अपना काम करते हैं। तो यहाँ ले लिए मैंने पाव। ये रेसिपी आज मैं आपको पाव से बना के दिखा रही हूँ, काफ़ी बढ़िया लगेगी और बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगी। तो पाव को हम नाइफ़ की सहायता से ऐसे बीच में से कट कर लेंगे। तो इसको हमें ज़्यादा नहीं कट करना है, हल्का ही सा बीच में से कट करना है। ये कुछ इस तरीके से, ये देखिए। तो यहाँ पे इसको हमने कट करके रख लिया है। यहाँ पे आलू का पेस्ट भी ठंडा हो गया है। अब पहले हम क्या करेंगे, जितना हमें बनानी है ना उतनी हम आलू की बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। ऐसे टिक्की सी बना लेंगे ये। फिर देखिए दूसरी भी हम ऐसे ही बना के रेडी कर लेते हैं। इससे क्या होगा, हम ऐसे पहले बना के रख लेंगे ना तो हम जो भी रेसिपी बना रहे हैं, जो भी काम कर रहे हैं, फटाफट हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने ये पाव ले लिया है एक, और फिर जो हमने टिक्की बना के रखी थी उसमें हम इसको रख लेंगे ऐसे और अच्छे से इसको दबा देंगे। ये पाव को हम ऐसे बंद कर देंगे, इस तरीके से दबा देंगे। तो इसको हम ऐसे रख देते हैं और बाकी की भी हम ऐसे ही बना लेते हैं। और जो हमने बेसन का पेस्ट अपना बना के रखा था ना, उसको इसमें ऐड कर देंगे ऐसे। ये बेसन में अच्छे से इस पर कोट कर लेंगे पाव को अच्छे से। तो इसको हम हाथों से करते हैं फटाफट से। ये देखिए, इसको करने के बाद हमने कढ़ाई पहले ही रख दी थी गरम करने के लिए, तो कढ़ाई भी हमारी गरम है। तो फटाफट से इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और दूसरा भी हम ऐसे ही डाल लेते हैं। तो काफ़ी बढ़िया लगती है, कुछ अलग तरीके की रेसिपी है, बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाली है, बड़ों को। घर में शायद आपके कोई मेहमान आ जाएं तो कुछ अलग खिलाना हो तो आप इस तरीके से उनको ये रेसिपी बना के खिला सकती हैं। ये हमारी रेसिपी है खड़ा पाव, बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो इसको अब हम फ्राई होने देंगे और एक साइड से ही अच्छे से सेक चुके हैं तो इनको हम दूसरी साइड भी अच्छे से सेक लेते हैं। आप इनको हरी चटनी के साथ इंजॉय कीजिए, काफ़ी यमी लगते हैं और सॉस के साथ भी काफ़ी बढ़िया लगते हैं। तो इसको हम दूसरी साइड भी सेक लिया है हमने, ये देखिए पलट लिए थे तो ये देखिए इतने बढ़िया सिक गए हैं। तो अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे इनको हम देखिए निकाल रहे हैं ऐसे, और इसको मैं आपको कट करके भी दिखाऊंगी, काफ़ी बढ़िया लगते हैं और टेस्ट में भी और देखने में भी। अगर आप सभी को मेरा ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप सभी देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं तो ज़रूर करिएगा। और यहाँ पे ये हमारे तीनों खड़ा पाव सिक्के रेडी हो गए हैं, कितने सॉफ्ट बने हैं ये देखिए। कुछ अलग-अलग बनाने में कुछ अलग ही खुशी होती है। डेली डेली जो चीज़ें बनाते हैं उससे हम बोर हो जाते हैं, बच्चे भी खा खा के बोर हो जाते हैं, तो कुछ नया ट्राई ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पे इसको हम हरी मिर्ची से इसको गार्निश करेंगे बढ़िया तरीके से। आप इसको जैसे मैंने पहले बताया हरी चटनी से एंजॉय कीजिए, काफ़ी यमी लगेंगे ये, सॉस से भी काफ़ी बढ़िया लगेंगे। तो इसको मैं आपको बीच में से कट करके भी दिखाती हूँ।
कि ये कितने बढ़िया लग रहे हैं और बहुत ही अच्छे बन के रेडी हुए हैं। ये देखिए कितने बढ़िया बने हैं हमारे। तो दोस्तों, अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।